दोस्तो स्वागते आप सभी का हमारे चलर टेक्यो हेल्प में तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि DMI Finance में कस्टूमर केरते बात कैसे करें जी हाँ दोस्तो अगर आपने DMI Finance से लोन ले रखा है या दोस्तो आपने जो है कोई फोन इसमें जो है फाइनेंस करा है और आपको जो है किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम है जैसे कि आपने जो है EMI को सही हमें पर पे कर दिया है और आपको जो है ओवर डियू चार्ज द देखने को मिलेगी तो दोस्तों अगर आप भी जाना चाहते तो इस वीडियो को शुरू से एंड तक देखेगा और दोस्तों पर पहली बार आएं चलको सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज आर चलको सब्सक्राइब करना है और जो साथ में घंटी बाला बटन है उसको अगर दोस्तों बिभी प्रेस करेजएगा क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए रोजनास तरह की काम के ऊटेश्टे वीडियो लाते रहते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है डेमाई फाइनस कस्टुमर किरते बात करने के लिए आपको क्या करना है सबसे पहले आपको अपने फोन की ब्रावजर में आजाना है ब्रावजर में आने के बाद में यहाँ पर आपको सर्च करना है DMI Finance तो जैसे आप इसको लिखके सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है ऊपर की साइड में बहुत सारे DMI Finance.in पर इसी पर जो है क्लिक करना है तो जैसे आप इस जो है वेपसाइट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से आ जाएगा अब यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करके बिलकूर नीचे की और आजाना है नीचे की और आने के बाद में यहाँ पर आपको एक उप्सन मिलेगा Contact Us का तो आपको सिंपली यहाँ पर Contact Us के उप्सन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर दोस्तो जो है आपको DMI Finance का यहाँ पर contact number मिल जाता है जैसे कि अगर आप यहाँ पर fax करना चाहते हो fax के लिए आपको number यहाँ पर देखने को मिल जागा उपर आपको यहाँ पर call करने के लिए भी number मिल जागा यहाँ पर आपको एक mail ID मिल जाती है जिस पर आप दोस्तों mail के थो भी जो है आपर अपनी problem को पेश सकते हैं जैसे कर आप photo upload करना चाहते हो जो भी आप problem है तो आप यहाँ पर mail के भी थो भी थो कर सकते हो यहाँ पर जो है Monday से लेकर आप Sunday के भी जो है नौ बचे से लेकर रात आट बचे तक किसी भी टाइम यहाँ पर call कर सकते हैं तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग कर वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो बसंद वीडियो को लाइक करें और चाल को पता सस्क्राइब नहीं क्या तो अपली जार चाल को सस्क्राइब कर ले दन्वाद